तो एक बार इसने वन ईयर एक साल पहले एकदम जंप मारा था। कुछ महीनों में ये अच्छा खासा ऑल टाइम हाई इसने मतलब एक हाई बनाया था वो तीस हज़ार डॉलर का। तीस हज़ार डॉलर के बाद ये सीधे सीधे नीचे आता रहा और उसके बाद फिर दोबारा से इसने जो अप ट्रेंड पकड़ा है और अप ट्रेंड पकड़ने के बाद you know ये एकदम सीधा कमान की तरह ऊपर जा रहा है, ठीक है? तो दोस्तों क्यों जा रहा है ये, क्या रीजन है इसके पीछे और you know कि कैसे ये मतलब इतनी तेज़ी से भाग रहा है, अल्ट्स अल्ट्स इतनी तेज़ी से क्यों नहीं जा रहे, ठीक है? और क्या अल्ट्स ये इतनी तेज़ी से जा रहा है, क्या अल्ट्स के ऊपर कोई फर्क पड़ सकता है? दोस्तों इन बातों के लिए सबसे पहले मैं आपको ये बताऊँगा कि ये क्यों ऊपर जा रहा है और क्यों इतने तेज़ी से ऊपर जा रहा है और इसको मतलब चांस भी नहीं मिल रहा, डर भी लग रहा है कि अगर बाय करेंगे तो कहीं नीचे तो नहीं गिर जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको ये बताऊँ कि ब्लैक रॉक काफी कंपनीज ने ईटीएफ फाइल किया है यूएसए के अंदर, आ, क्योंकि आ, कहीं ना कहीं जो बड़ी-बड़ी कंपनी इंस्टीट्यूशंस को, ये सारे इंस्टीट्यूशंस को ऐसा लगने लगा है कि bitcoin is the future. तो bitcoin जो है फ्यूचर है आने वाले टाइम में और इसको अभी ग्रैब नहीं किया तो फिर कब करेंगे। 2023 चल रहा है, ये सबको पता है कि 2024-25 के अंदर बुल रन आने वाला है। और जो बड़ी-बड़ी जो कंपनीज होती हैं इनके एडवाइजर होते हैं, उनको सब कुछ इनकी हिस्ट्री और वो सब कुछ पता रहता है bitcoin कहाँ से स्टार्ट हुआ था, कहाँ पे और कितने साल बाद और कब तक ये ऑल टाइम हाई फिर दोबारा से लगा सकता है। तो दोस्तों मैं बताऊँ कि ये सोच के वो एडवाइजर बड़ी-बड़ी कंपनी के, वो कौन सी कंपनीज है उनके एडवाइजर ऐसा सोचते हैं, वो होते तो आपके और मेरी तरह ही है, बट ये होता है वो एडवाइस जो करते हैं, जैसे हम यहाँ पे एडवाइस करते हैं वो हम सबको करते हैं, लेकिन वो केवल और केवल उन कंपनीज को करते हैं, उनकी बैलेंस शीट को देख के करते हैं, लेकिन एडवाइस यही देख के करते हैं, मतलब बीटीसी का जो प्रेजेंट और पास्ट और फ्यूचर को देख के ही करते हैं, that's it, और कोई अलग चीज नहीं करते कि मतलब आप सोचो कि भाई कोई चीज अलग करते हैं। तो मैं आपको बता दूँ कि बड़ी-बड़ी कंपनी जैसे black rock, wisdom tree, Fidelity और इन्वेस्को एंड वलकारिया करके काफी कंपनी है जिन्होंने ईटीएफ फाइल किया है। और एक ही कंपनी को देखा है ब्लैक रॉक। ब्लैक रॉक जो है 10 ट्रिलियन का जो असेट जो मैनेज करता है। दोस्तों 10 ट्रिलियन का जो असेट मैनेज करना एक बहुत बड़ी बात है अपने लिए, और इसने ईटीएफ फाइल किया है। ये आ, अभी तो इसका जो असर नहीं होगा कि मतलब कि ईटीएफ फाइल किया है और एकदम वो ईटीएफ को एक्सेप्ट कर ले, because जो गवर्नमेंट है, जो यूएसए की गवर्नमेंट है, इससे पहले भी काफी बार ईटीएफ फाइल हुआ है, मतलब 30 से 33 बार काफी कंपनियों ने, अलग-अलग कंपनियों ने ETF file किया है, लेकिन वो रिजेक्ट कर दिया गया। बिकॉज़ उस टाइम तक मे बी जो यूएसए सीरियस ना हो इसके लिए और कुछ ऐसी जो चीज़ें वो सोची ना हो, वो आज सोच रहे हैं, ठीक है? ऐसा लग रहा है कि मानो कहीं ना कहीं कुछ गेम खेल रहा है यूएसए you know already एक बड़ी गेम मतलब करके उसने यूएस डॉलर को इसने हाइट पे पहुँचाया है। तो ऐसा लग रहा है कि अब यूएस डॉलर कहीं पे भी जाए, हो सकता है यूएस डॉलर की प्रिंटिंग हो, वो कंट्रोल में ना हो। तो ये जो यूएसए का जो एक अलग से जो सैक भी गेम खेल रही है और यूएसए कुछ मतलब समझ में कुछ और आ रहा है, हो कुछ और रहा है, मतलब वो सबको भगाने की कोशिश कर रहे हैं अमेरिका से, लेकिन वो ऐसा लग रहा है कि वो bitcoin खरीदे जा रहे हैं बड़ी बड़ी you know institutions के तरफ़ से। तो इसलिए जो बीटीसी है बहुत ज़्यादा हाई जा रहा है, बिकॉज़ मुझे ऐसा लग रहा है कि इंस्टीट्यूशंस की एंट्री हो चुकी है और धीरे धीरे करके ये फिफ्टी थाउज़ेंड को भी तोड़ेगा। और ये मुझे ऐसा लगता है कि मतलब ये जो लास्ट टाइम जो 69 समथिंग था, मतलब 69 के समथिंग था इसका जो ऑल टाइम हाई, तो उसको भी ये इजीली ब्रेक कर देगा और ये बुलरन से पहले ही कर देगा, मुझे ऐसा लग रहा है, बिकॉज़ यहाँ से डबल से थोड़ा सा और ज़्यादा अगर होता है तो ये ब्रेक हो जाएगा। तो bitcoin जितनी तेज़ी से ऊपर जा रहा है उतनी तेज़ी से आपको क्या लगता है अल्ट्स जा रहे हैं? अल्ट्स उतनी तेज़ी से नहीं जा रहे। अब जब ये bitcoin बीच में अगर ऐसी रैली मतलब इसने कर दी, जैसी ये रैली इसने पहले की है, यहाँ से एकदम अगर 15 नवंबर से लेके ये 29 नवंबर 30 नवंबर मतलब दिसंबर, तो एक जनवरी के बाद मतलब एक जनवरी के बाद इसने ऐसा पंप लगाया है जो 2023 में, और पंप लगाने के बाद सीधा वो यहाँ से मतलब 16,000 से 16,826 से जो लास्ट टाइम जो ऑल टाइम लो बनाया था, तो उसके बाद ये सीधा उसके ऊपर आ गया, मतलब थर्टी थाउज़ेंड के आसपास आ गया, थर्टी थाउज़ेंड सेवन हंड्रेड समथिंग आ गया। उसके बाद ये सीधे नीचे नीचे जाता ना, फिर दोबारा ये जब ईटीएफ की न्यूज आई उसके बाद इसने फिर दोबारा you know अपनी जो चीजों को चेंज किया, अपनी सर्कमस्टांसेस को चेंज किया, उसके बाद छब्बीस हजार के आसपास था, उसके बाद सीधा ऊपर जाना शुरू कर दिया। अब ऐसी जो you know chart इसने बनाया है कि ये फिर दोबारा से ऐसा लग रहा है कि 35 को ब्रेक कर देगा। तो दोस्तों क्यों हो रहा है ये? अब ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं ये सारे समझदार हो गए हैं और इंस्टीट्यूशंस के अंदर हम जैसे लोग और आप जैसे लोग ही वर्क करते हैं। कहीं ना कहीं इंटरनल जो गेम खेली जा रही है और चुपचाप बीटीसी को बाय करके रख रहे हैं, बिकॉज़ सबको पता है कि ईटीएफ आएगा। और जो ब्लैक रॉक है, एक बहुत बड़ी जो कंपनी है, आजकल आज तक इसका जो कोई भी इसने अप्लाई किया हो, कोई भी इसने चीज अप्लाई एप्लीकेशन दी हो, वो नामंजूर हो, ऐसा कभी नहीं हुआ, हमेशा एक्सेप्ट की है यूएस गवर्नमेंट की तरफ से। तो यूएस गवर्नमेंट जो है इसको बहुत अच्छा सपोर्ट देती है। अब bitcoin का जो ईटीएफ है अगर ब्लैक रॉक को मिल गया, वैसे तो 200 दिन लगते हैं, इतनी जल्दी होता नहीं है, लेकिन अगर मिल गया तो क्या होगा? जब तक मुझे ऐसा लगता है मिले या ना मिले, क्योंकि 200 दिन लगते हैं और जब तक बीटीसी ने बहुत अच्छा पंप मार लेना है, ठीक है, जब तक मुझे लग रहा है कि अगर 200 दिन की बात है कि मतलब 6 महीने के आसपास है, तो 6 महीने के अंदर बीटीसी मुझे ऐसा लग रहा है डबल कर देगा अपने आप को और ये जो ऑल टाइम हाई तक पहुंच जाएगा। अल्ट्स धीरे धीरे ऊपर जाएंगे, मतलब अगर इसने स्पीडली you know recovery की तो हो सकता है अल्ट्स ब्लीड भी हो जाएं, ब्लीड हो जाएं, और वो ऐसे ब्लीड होंगे कि बहुत ज्यादा ब्लीड हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं अगर आप अल्ट्स में भी हैं और आपको लग रहा है कि ये जो बीटीसी जैसे भाग रहा है ऐसे अल्ट्स भागेंगे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। हर कंट्री का वर्ल्ड का जो ध्यान है इस वक्त बीटीसी की तरफ है, और बीटीसी के बाद कौन सी करेंसी आती है, वो तो आती है ethereum. तो ethereum का अगर हम देखें प्राइस की ethereum का कितना प्राइस गया है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो पैसा आएगा अगर bitcoin से निकलता है, क्योंकि bitcoin और ethereum का ईटीएफ ही आएगा और मुझे लगता नहीं है आ, कोई altcoin इसके लिए लेंगे, और मैं भी बाद में फ्यूचर में बहुत सारे altcoin का ईटीएफ चलने लग जाए, लेकिन ऐसा आ, लगता है कि bitcoin और ethereum का ही ईटीएफ आएगा, और जब ये आएगा तो मार्केट तो बुलिश होगी। दोस्तों अगर आप देखो ethereum को, ethereum 1909 के आसपास है, तो मुझे ऐसा लगता है कि इस रेट पे ethereum को बाय कर लेना चाहिए। तो आ, क्योंकि bitcoin के बाद ethereum की बारी आएगी, ethereum के अंदर पैसा आएगा, bitcoin अगर वो स्लो डाउन जाता है तो ethereum के अंदर पैसा आएगा, और अगर नहीं भी आता है तो ethereum हो सकता है bitcoin को फॉलो करे। यहां से मैं 2000, 2100, 2200 तक की रेंज में इसको देख सकता हूं। मतलब एक जस्ट एन आइडिया बता रहा हूं कि 2200, 2100 ये कुछ दिनों में या एक महीने के अंदर ये चला जाना चाहिए। जिस तरह से जो रिकवरी बीटीसी कर रहा है इसके अंदर भी तेजी से रिकवरी आएगी, और ये मुझे ऐसा लगता है कि कम से कम ये दस हजार डॉलर जाएगा नेक्स्ट बुल रन में, तो दस हजार से ऊपर भी जा सकता है ethereum. तो अगर कोई ethereum को नहीं ले रहा, अगर बीटीसी को नहीं ले सका, तो वो ethereum में कहीं ना कहीं अपनी एंट्री वो देख सकता है। वैसे तो ethereum भी भागा है, उसके बाद भागने के बाद इसके थोड़ा सा रेस्ट लिया है, तो ये जो रेस्ट लिया है थोड़ा थोड़ा हर जो जो डाउनफॉल आता है वहां पे आप इसको एक्युमुलेट कर सकते हो। तो क्या मतलब हम सोचते हैं कि मतलब altcoin के साथ क्या होगा, हमें क्या करना चाहिए? तो altcoin के लिए दोस्तों हमें तो यही है कि altcoin ब्लीड तो होंगे, आज नहीं तो थोड़े दिन के बाद होंगे, और अगर तेजी से मूवमेंट हुआ, अगर स्लो एंड स्टडी सब कुछ चलता रहा, अगर धीरे धीरे ही ये अप ट्रेंड पकड़ता रहा और रुक रुक के जाता रहा, लेकिन जहां इसने कुछ अच्छा एक्शन, जहां बड़ी कोई न्यूज आ गई यूएसए की तरफ से या किसी कंट्री की तरफ से कोई न्यूज आ गई, तो मुझे ऐसा लगता है कि अल्ट्स ब्लीड हो जाएंगे, altcoin 30, 40, 50% तक नीचे आ जाते हैं। तो ऐसा अगर एक दो एक दो बार भी हो गया तो कम से कम 60-70% भी नीचे आ सकते हैं। तो कहीं ना कहीं अल्ट्स के ऊपर मैं बड़ा you know bearish हूं थोड़े थोड़े से टाइम के लिए। तो अभी तो इसका बुल रन आया, हो सकता है कुछ टाइम तक कुछ टाइम तक ये अल्ट्स भी इसके साथ चले ऊपर तक, लेकिन एक लेवल पे आके अगर बीटीसी तेजी से नीचे गया या एकदम बीटीसी नीचे गया तो अल्ट्स भी उसके साथ नीचे होंगे और उस टाइम अल्ट्स ज्यादा नीचे होंगे और बीटीसी कम होगा। तो दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि आपको बड़ी केयरफुल के साथ ये जो दो चार महीने अपने निकालने चाहिए। दो चार महीने की बात है, उसके बाद अच्छी तरह से कुछ ट्रिलियंस कुछ बिलियंस आ चुके होंगे, लिक्विडिटी बढ़ जाएगी अल्ट्स कॉइन में और कोई दिक्कत नहीं होगी। तो बड़ा केयरफुल के साथ अगर आपने कुछ 40-50% या किसी altcoin में ले लिया है तो आप उसको एक साइड में रखें। जैसे bitcoin कैश है, इसमें छियासठ परसेंट ऑलरेडी खासा एक परसेंटेज मिल चुका है, तो ये सही टाइम है इसको प्रॉफिट बुक करने का। और काफी जो altcoin है जैसे 20% भी गए, 30% भी गए, थोड़ा थोड़ा मैं ये नहीं कहता कि मतलब बहुत ज्यादा आप बुक करो, because altcoin भी कहीं ना कहीं ऊपर जा रहे हैं। जैसे एप्टोस है 27% ऊपर गया है, बाइंग तो नहीं बनती, बट अगर आप स्टे कर चुके हैं 27% मिल गए हैं तो आप इसमें थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर सकते हो। दोस्तों अगर ईटीएफ आया और ईटीएफ मंजूर हुआ तो यही कंट्री नहीं, काफी कंट्री से ईटीएफ मंजूर होगा और कहीं ना कहीं हर कंट्री ईटीएफ के जरिए bitcoin को कंट्रोल करने की कोशिश करेगी। एक्चुअल में जरूरी नहीं है कि वो बिट, बिट, bitcoin खरीदे, वो एक जैसे bitcoin एक पेपर पे एक एंट्री कर दी जाती है कि मतलब जैसे अब कोड है, जैसे इसके ऊपर स्क्रीन के ऊपर कुछ कोड चल रहे हैं, ये कोड ही तो है, आपके हाथ में थोड़ी bitcoin है। तो ऐसे ही कुछ कोड के जरिए कुछ जो गवर्नमेंट्स है वो बेवकूफ बनाने की भी कोशिश करेगी और आपको लगेगा कि बीटीसी का पेपर या बीटीसी जस्ट लिखा हुआ आपके पास है तो वो रियल बीटीसी है। आपको रियल बीटीसी लेना है और हमेशा फॉर लॉन्ग टर्म लेना है। जो ईटीएफ है वो आएंगे मार्केट में और जो समझदार लोग हैं आज की डेट में रियल bitcoin खरीद रहे हैं, वो ईटीएफ के चक्कर में या इनकी जो गेम है, जो कंट्रीज बाय कंट्रीज की जो गेम है और यूएसए की जो भी गेम है, तो वो उनको पता है, वो इसलिए तो बीटीसी भाग रहा है, ठीक है। उनको पता है कि भाई जो रियल bitcoin नहीं होगा वो ईटीएफ होगा। ईटीएफ ये होता है कि भाई फ्यूचर में जो है वो आप इतने bitcoin के मालिक हो, तो वो जब भी इतने bitcoin के मालिक है, इसका मतलब असली वाला bitcoin थोड़ी है, वो तो जस्ट एक पेपर है, उसका जो कंपैरिजन होगा डॉलर है। ईटीएफ आएगा वो डॉलर को बढ़ाने के लिए आएगा, ना कि बीटीसी को। बीटीसी वो खरीदे ना खरीदे, कोई बड़ी कंट्री है जैसे यूएसए, वो you know आप अगर ईटीएफ खरीदोगे तो वो यूएस डॉलर के अगेंस्ट होगा, वो यूएस डॉलर के अगेंस्ट होगा तो वो यूएस डॉलर की वैल्यू बढ़ेगी और वो जो वैल्यू है वो bitcoin की नहीं बढ़ेगी। ज़रूरी नहीं है वो कंट्री bitcoin को भी बाय करे। अब ऐसा हुआ नहीं है, लेकिन हो भी सकता है bitcoin को बाय करे और होगा भी, कुछ लेवल्स तक bitcoin बाय किए जाएँगे। पर ये है कि अब हमें नहीं पता कि वो जितना वो कह रहे हैं उतना भी bitcoin बाय करेंगे, तो हमें उन चीजों से नहीं लेना, हमें हमें केवल और केवल अपने प्रॉफिट से मतलब रखना है। तो ये कहने का मतलब है कि बीटीसी अगर तेजी से ऊपर जाता है, थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास चला जाता है थोड़े दिनों के बाद, तो अगर आप अल्ट्स में स्टॉप लॉस लगा के रखो तो बहुत ही बेटर होगा। कुछ टाइम के बाद अल्ट्स ब्लीड हो सकते हैं, ठीक है। जब अल्ट्स ब्लीड होंगे तो हो सकता है आपका नुकसान ज्यादा हो। तो अपने जितने भी सेंट्रलाइज एक्सचेंज करने वाले होल्डर्स हैं तो वो सब के सब जो जैसे जैसे अल्ट्स कॉइन ऊपर जा रहे हैं तो वैसे वैसे स्टॉप लॉस को बढ़ाते चले जाओ। और अगर वो आपको लगता है कि भाई altcoin नीचे आ जाएंगे 35 पे जाके, 36 पे जाके, तो उस टाइम जो ऑटोमेटिकली जो स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और आपका जो पैसा है वो कहीं ना कहीं बच जाएगा और सेफ हो जाएगा। तो छोटा सा ये वीडियो था ये बताने के लिए कि you are on risk right now. तो रिस्क को you know थोड़ा सा कम करिए और थोड़ा सा समझदारी बरतिए। अगर सेंट्रलाइज एक्सचेंज के ऊपर हो तो मैं ये सजेस्ट करूंगा, तो आपको क्या करना है, आपको कम से कम अपने जो पैसे को बचाने के लिए स्टॉप लॉस जरूर लगाना है, ठीक है। तो ये छोटा सा वीडियो था इन सब चीजों को बताने के लिए। I hope आपको समझ में आ गया होगा। Thank you very much दोस्तों, have a good one, take care, bye bye.